आज नए संसद भवन में हम सब मिल करके नए भविष्चे का स्री गणेश करने जा रहे हैं आज हम यहां विख्षीद भारत का संकल्प दोहराना फिर एक बार संकल्प बद्ध होना और उसको को परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जूटने के इरादे से नए भवन की तरफ प्रस्थान कर रहे हैं कि सम्मानिय सभाग्र यह भवन और उसमें भी यह सेंट्रल हॉल एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे कर्तव्य के लिए प्रेजित भी करता है आजहादी के पूर्व यह खन एक प्रकार से लाइब्रेरी के रुप में इस्तमाल होता था लेकिन बाद में सम्विधान सभागी बैठके यहां शुरू हुई और उन सम्विधान सभागी बैठकों के द्वारा ग्रहन चर्चा विचाना करकर के हमारा सम्विधान यहीं पर आकार लिया यहीं पर 1947 में अंग्रेजी हकोमत ने सत्ता हस्तांत्र किया उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंट्र हॉल है इसी सेंट्र हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया और अइतिहांसिक अउसरों पर आजहती के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसर आये जब दोनों सदनों ने मिलकर के यहां पर भारत के भागे को घड़ने के पर विचार किया सहमती बनाई और निर्ड़े भी किये नाइंटिन फिप्टी टू के बाद दुनिया के करीब कि फोर्टी वन राष्टा देख्षोन इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य संसदों को संबोधित किया है हमारे राष्टपती महवदयों के द्वारा 86 बार यहां संबोधन किया गया है बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुज्रे हैं जिम्मेवारियों को समाली है अनेक कानूनों अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं अभी तक लोगसभा और राजसभा ने मिलकर करीब करीब चार हजार से दिक कानून पास किये हैं और कभी ज़रूरत पड़ी तो जोइंट शैसन के माद्यम से भी कानून पारिद करने की दिशा में रननिती बनानी पड़ी और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो आतंग से लड़ने के लिए कानून हो यह संयुक्त सत्र में पास किये गए हैं इसी ग्रह में पास किये गए हैं इसी संसद में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याय की जो प्रतिक्षा थी शाहबानों केस के कारण कुछ उल्टी पाटी पर चड़ गई थी इसी सदन ने हमारी उस गलतियों को ठीक किया और तीन तलाग विरूद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया संसद्य बिते वर्षों में ट्रांस जेंडर को न्याय देने वाले कानूनों का भी निर्माण को इसके बाध्यम से हम ट्रांस जेंडर के प्रती सद्भाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी शिक्षा स्वास बागी जो सुविधाये हैं एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके इसकी दिशा में हम आगे बड़े हम सभी ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी उनकी जरुनतों को देखते हुए उनके एश्पिरेशन को देखते हुए ऐसे कानूनों के निर्मान किया जो उनके लिए उजवल भविश्की गारंटी बन रहे हैं कि आर्टिकल 370 हटाने से लेकर विश्य ऐसा रहां जो सायद ही कोई दसक ऐसा होगा कि चर्चा नहुई हो चिंता नहुई हो और मांग नहुई हो कि अक्रोश भी वेक्त हुआ कि सभाग्रा में भी हुआ सभाग्रह के बाहर भी हुआ कि लेकिन हम सब पा सोभाग्य है कि हमें सदन में आर्टिकल 370 से मुक्ति पाने का अलगावाद कि आतंकवाद के खिलाब लड़ाई लंडे का एक बड़ा महत्तुम्ल कदम है कि अरे से महत्तुम्ल काम में मानिय सांसदों की सांसद की बहुत बड़ी भूमी का है कि जम्मु कश्मीर में इसी सदन में निर्मित हुआ संविधान हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ वो महा मुल्य दस्तावेच जम्मु कश्मीर में लागू करते हैं तो इस मिट्टी को प्रणाम करने का मन करते हैं आज जम्मु और कश्मीर शांति और विकास के रास्ते पर चलने के लिए प्रतिबद्ध हुआ है और नए उमंग नए उत्सा नए संकल्प के साथ जम्मु कश्मीर के लोग आगे बढ़ने का कोई मोकाब छोड़ना नहीं चाहते हैं यह दिखाता है कि संसत के सदस्चों ने मिल करके संसत के भवन में कितने महत्रपुन काम किये हैं झाल